Hello friends, एक बार फिर से आप सब लोग का स्वागत है मेरे फूड चैनल में। दोस्तों, जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में आपको दिखाया था आ, kamalkakadi को साफ़ कैसे करना है, और ये भी बोला था कि अगला वीडियो मेरा kamalkakadi पे ही होगा। तो आइए आज हम लोग kamalkakadi से एक रेसिपी बनाते हैं। तो ये देखिए, इसके लिए हमने kamalkakadi साफ़ करके ले ली है और इसको ऐसे ऐसे स्लाइस में काटना है। तो आज हम लोग इससे बनाएंगे Sweet chilli nadru. इसको nadru भी बोलते हैं, जैसा कि आप लोगों को मालूम ही होगा। तो देखिए, ऐसे ऐसे करके इसके स्लाइसेस काट लेनी है। तो देखिए, मैंने ये पूरा चॉप कर लिया है अच्छे से पतले पतले स्लाइसेस में। अब आइए इसको एक बाउल में लेके कॉर्न स्टार्च से इसकी कोटिंग करेंगे। देखिए, इसको ऐसे ले लेते हैं। हमको इसको फ्राई करना है, तो इसलिए कॉर्न स्टार्च लेंगे। तो देखिए, इसको हमने एक बाउल में ले लिया है और इसमें करीब एक या दो बड़े चम्मच कॉर्न स्टार्च लेके हमको इसको अच्छे से कोट करना है। और एक तरफ हमने कढ़ाई में तेल गर्म होने के लिए रख दिया है। जब तक तेल गर्म हो रहा है तब तक इसको कोट कर लेते हैं। तो चलिए, ये अच्छे से कोट हो गया है और आइए तेल भी चेक कर लेते हैं कि हुआ है कि नहीं। इसका एक छोटा सा टुकड़ा लेते हैं और तेल में डाल के देखते हैं। तो देखिए, ये तेल अच्छे से गर्म हो गया है। तो अब इसमें हमको ये kamalkakadi को डालना है। देखिए, इसको इसको एक एकदम क्रिस्पी तलना है। तो आप इसको थोड़ा मीडियम हाई फ्लेम पे ही तलिएगा। तो देखिए, ये हो गया है। इसको एक बार हम लोग को निकाल लेना है, फिर दोबारा से फ्राई करना है जिससे कि ये ज़्यादा क्रिस्पी हो। तो आइए इसको निकाल लेते हैं। इसको होने में करीब दो मिनट लगा है। देखिए, इसको एक टिश्यू पेपर पे निकाल लेना है और फिर ऐसे ही जो और जो बचे हुए हमारे kamalkakadi के हैं स्लाइसेस, उसको भी तल लेना है। देखिए, बचे हुए भी तल के फिर हम लोग इसको दोबारा से डीप फ्राई करेंगे।
देखिए अब हम लोग इसे भी निकाल लेते हैं और इसको हमको फिर से एक बार फ्राई करना है जिससे कि ये ज़्यादा क्रिस्पी हो जाए। तो देखिए यहाँ फ्लेम को हमने थोड़ा हाई करके रखा है जिससे कि तेल अच्छे से गर्म हो जाए। फिर इसमें हम लोग ये दोबारा डाल के इसको फ्राई करते हैं। तो आइए इसको डालते हैं और इसको एक बार फिर से फ्राई करके क्रिस्पी कर लेंगे और फिर उसके बाद हम लोग इसकी इसका ग्रेवी बनाएंगे। तो देखिए ये हो गया है। अब हम लोग को इसको निकालना है। देखिए ये बहुत अच्छी क्रिस्पी हो गई है। तो इसको ऐसे ही निकाल लेते हैं। तो देखिए हमने उसी कढ़ाई में से जो एक्स्ट्रा तेल था उसको निकाल दिया है और अब इसमें हम ऐसे कटी हुई शिमला मिर्च डालेंगे। और ये शिमला मिर्च को ज़्यादा नहीं पकाना है, बस ऐसे हल्का सा टॉस करना है जिससे कि ये भी थोड़ा क्रिस्पी ही रहे। ज़्यादा पक जाएगा तो नरम पड़ जाएगा। तो देखिए अभी शिमला मिर्च हो गई है। अब हमको यहाँ पे टोमेटो केचप डालना है, एक छोटा चम्मच सोया सॉस, वाइट विनेगर और Chilli सॉस भी डालना है। देखिए Chilli सॉस, और इसको अच्छे से मिला लेना है। और यहाँ पे हमको ज़रा सा नमक नमक हिसाब से ही डालिएगा क्योंकि सॉस में भी नमक है, और थोड़ा सा रेड चिली पाउडर मिला डालना है। और इनको अच्छे से पकने देना है। और एक कटोरी में हम लोग कॉर्न स्टार्च लेके उसका घोल बना लेते हैं। तो देखिए कटोरी में एक छोटा चम्मच कॉर्न स्टार्च है और इसमें हल्का सा पानी डाल के, ज़्यादा नहीं डालना है, इसका ऐसे करके घोल बना के इसमें डालना है जिससे कि ग्रेवी थोड़ी थिक हो जाए।
और इसको एक उबाल आने तक पकने देना है। तो देखिए ये बॉयल हो गया है। अब इसमें हमको ये फ्राई किए हुए nadru डाल देने हैं और इसको मिला लेना है अच्छे से। देखिए ये अच्छे से पूरा कोट हो गया है सॉस में। तो चूँकि ये स्वीट है, Sweet chilli nadru है, तो इसमें हम लोग स्वीटनेस के लिए Honey डालेंगे। देखिए एक बड़ा चम्मच काफ़ी है, Honey डाल देते हैं स्वीटनेस के लिए। और हल और हल्का सा इसके ऊपर भुना हुआ तिल डालते हैं। ये देखिए भुना हुआ तिल भुन के रखा था मैंने गार्निश करने के लिए, थोड़ा सा रख लिया है मैंने। और इसको अच्छे से मिला लेते हैं। तिल कच्चा नहीं डालना है, इसको पहले ही भून लेना है थोड़ा सा ड्राई रोस्ट, उससे ये तिल सौंधापन आता है इसमें। तो देखिए अब ये तैयार है। अब इसका तो देखिए अब ये तैयार है। गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं और इसको प्लेट में निकाल लेते हैं। देखिए ये Sweet chilli nadru या Honey chilli nadru बनके तैयार है। तो दोस्तों अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक और शेयर करें और इस मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और ये डिश आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो देखिए ये बनके तैयार है। अब इसके ऊपर हम हल्का सा तिल बस ऐसे गार्निश करने के लिए डाल देते हैं। तो चलिए बना के देखिएगा कैसा लगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Bye bye.